और इधर JSSC CGL की तृतीय पाली की परीक्षा रद्द कर दी गई है। बता दें कि सामान्य ज्ञान का पेपर रद्द हुआ है और एग्जाम से पहले वायरल हुआ था आंसर, जिसके कारण पेपर रद्द कर दिया गया है। वहीं अभ्यर्थियों ने जमकर बवाल काटा है। बाबूलाल ने भी सीबीआई जांच की मांग की है। तो एक और बड़ी खबर बता दें कि JSSC CGL की तृतीय पाली की परीक्षा रद्द कर दी गई है। जो जानकारी मिल रही है कि आंसर पहले ही बाहर वायरल कर दिया गया था और इसके बाद बाबूलाल ने भी सीबीआई जांच की मांग की है। तो एक बार फिर से खबर की ज्यादा जानकारी के लिए हम अपने संवाददाता अंकुर से जुड़ रहे हैं। अंकुर, JSSC की जो परीक्षा होने वाली थी उसे रद्द कर दिया गया है, क्या कुछ जानकारी है?
बिल्कुल, देखिए जिस तरीके से कल रविवार को JSSC की परीक्षा जो है वो राज्य भर में हुई थी, झारखंड के राज्य में हुई थी और ऐसे में कह सकते हैं कि रांची समेत तमाम जो जिले हैं वहां पर भारी संख्या में परीक्षा देने के लिए अभ्यर्थी जुटे थे और लगातार सोशल मीडिया में ये बातें सामने आ रही थी कि जो तृतीय पाली है सामान्य ज्ञान की उसकी पेपर जो है वो लीक हुई है और तीन घंटे के बाद जो है ये परीक्षा शुरू होने के तीन घंटे पहले ये पेपर लीक हुई थी, ऐसी बातें सामने आ रही थी, जिसके बाद यह पेपर को रद्द कर दिया गया है। तो ऐसे में कह सकते हैं कि एक बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि जिस तरीके से कल हजारों की संख्या में छात्र जुटे थे और लगातार जो है पेपर लीक होने के बाद जो है वो कर रहे थे, छात्र छात्राएं हंगामा कर रहे थे, जिसके बाद अब ये इसे रद्द कर दिया गया है। अभी फिलहाल इसकी परीक्षा की तिथि की घोषणा नहीं की गई है, लेकिन जिस तरीके से तमाम छात्र पहुंचे थे और ऐसे में पेपर लीक होना बड़ा सवाल खड़ा कर, होता है, क्योंकि जिस तरीके से अगर पेपर लीक भी हुई होंगी, तीन घंटे पेपर लीक हुई हुए, तो ऐसे में पहले जानकारी क्यों नहीं प्रशासन को मिली थी, तमाम चीज़ें हैं, लेकिन फिलहाल पेपर लीक होना एक बड़ी बात है। जी
बिल्कुल अंकुर, अक्सर JSSC के पेपर्स को लेकर के इस तरह के मामले सामने आते रहे, क्या लगता है शिक्षा विभाग कहां पर चुक जा रहा है?
देखिए, लगातार जिस तरीके से पेपर्स लीक हो जाते हैं, एग्ज़ाम के पहले ही छात्र छात्राओं को क्वेश्चन पेपर हाथ में आ जाते हैं, तो कह सकते हैं कि शिक्षा विभाग की एक भारी चूक है और कहीं ना कहीं जिस तरीके से इस तरह की घटना अगर सामने आती है तो इसकी जांच होनी चाहिए और जो भी कार्रवाई है, जो भी इसमें शामिल है उन पर कार्रवाई, कठोर से कठोर कार्रवाई करनी चाहिए, क्योंकि छात्रों के साथ जिस तरीके से इस तरह की घटना हो रही है तो कह सकते हैं कि उनके भविष्य के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। और यही वजह है कि जिस तरीके से अगर कार्रवाई नहीं होगी तो लगातार इस तरह के पेपर लीक होंगे और छात्रों का भविष्य जो है वो अंधेरे में चला जाएगा। और अगर इस पर अगर रुख किया जाए, इस पर अगर टाइट जिस तरीके से अगर पुलिस प्रशासन टाइट नज़र आती है तो कह सकते हैं कि इस तरह की प्रश्न पेपर जो है वो लीक नहीं होंगे। लेकिन अब देखने वाली बात होगी कि फिलहाल जो लीक हुई थी इसमें किसका हाथ है, क्या उन पर उचित कार्रवाई होती है। फिलहाल जो है ये पेपर लीक जिस तरीके से रद्द कर दिया गया है, अब इसकी अगली तिथि की घोषणा होना बाकी है।
वहीं अंकुर, देखने को मिला है कि मामले को लेकर के छात्रों ने भी जमकर बवाल काटा है, छात्रों का क्या कुछ मांग आया है?
जी देखिए, लगातार सोशल मीडिया की बात करें, झारखंड के विभिन्न जिलों की बात करें, वहां छात्रों ने जमकर हंगामा किया था। जब छात्रों को पहले से ये सूचना थी कि पेपर लीक हो गया है तो शिक्षा विभाग को क्यों नहीं थी, पुलिस प्रशासन को क्यों नहीं थी, और अगर थी भी तो कार्रवाई क्यों नहीं की गई? तमाम चीजें छात्र ये छात्र छात्राएं जो हैं ये सवाल खड़ा कर रहे हैं और यही वजह है कि परीक्षा को अब रद्द कर दिया गया है। अब देखने वाली बात होगी कि अगली परीक्षा की तिथि कब तक निर्धारित की जाती है। जी।
चलिए अंकुर, बहुत बहुत धन्यवाद आपका तमाम जानकारी देने के लिए। तो मामले को लेकर के बाबूलाल ने भी सीबीआई जांच की मांग की है और इधर पेपर लीक होने के कारण छात्रों में भी खासा आक्रोश देखने को मिल रहा है।